Indiabulls housing finance limited के ऊपर मैं आपको प्रीवियस वीडियो में ही बता दिया था दोस्तों कि Indiabulls housing finance limited में हम लोग एंट्री लेंगे तो स्टॉक में 240 से 235 के अंदर अगर लेवल देखने को मिलेगा तो हम लोग खुद एंट्री ले लेंगे। ये मैंने आपको पहले भी बताया और मैं आपको प्रूफ देने के लिए भी रेडी हूँ। मैं नाइन्थ अगस्त, ज़्यादा दिन भी नहीं हुआ है, पाँच छः दिन ही हुए हैं, आठ अगस्त को मैंने वीडियो अपलोड किया था जिसका डेट था नाइन्थ अगस्त। तो आप मेरे टेलीग्राम या सॉरी telegram channel पे भी आपको थंबनेल मिल जाएगा और यूट्यूब चैनल पे भी मिल जाएगा। मैं प्रूफ दे रहा हूँ। मैंने आपको बोला था दोस्तों आप बाई कर सकते हैं 240 से लेकर 235 के अंदर, और स्टॉक आप देख सकते हैं 240 लेवल पकड़ लिया और उसके बाद रैली 250 तक आने लगी। ऑलरेडी मैं अपने telegram channel में भी टारगेट्स दे दिया हूँ 260 के जो हमारे शॉर्ट टर्म थे, और 255 में मैंने सेफ ट्रेडर्स बुक प्रॉफिट बोलकर भी बता दिया है। अब देखिए स्टॉक 250 और 240 के बीच ही सस्टेन करने वाला है, क्योंकि अर्निंग्स जो है हमारी इंडिया बुल्स की पॉजिटिव आई है, यानी ये अर्निंग्स का सपोर्ट लेके भी बढ़ेगा। पर प्रीवियस टाइम जो 300 290 गया है उतना नहीं जाएगा दोस्तों, ओपनली सेइंग उतना नहीं जाएगा। हम लोग ओनली शॉर्ट टर्म टारगेट्स में काम करने वाले हैं, वो अचीव होने के बाद ही अगले लेवल्स निकल के आएंगे। तो अभी के लिए ये जो 40 टू 30 आरएसआई में mid of bottom fishing, mid of consolidation में कंसोलिडेशन का सपोर्ट लेना चाह रहा है, उसके हिसाब से आज के दिन जो लूज कैंडल फॉर्म कर रहा है वो रेगुलर इंट्राडे में भी बाइंग ही देगा। तो सजेशन मेरा ये है स्टॉक के अंदर एंट्री ले लीजिए और टारगेट और एवरेज मैं आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Indiabulls housing finance limited. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Indiabulls housing finance limited का ये वन डे का कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आगे चल के वीडियो में मैं आपको 15 मिनट्स का intraday candle chart analysis करके बताऊंगा इंट्राडे कैसे करना है और इंट्राडे के अंदर ट्रेड और पोजीशन कैसे पकड़नी है। अब देखिए इंडिया बुल्स के अंदर हैवी रैली के बाद जो स्टॉक करेक्शन लेना चाहिए वो स्टॉक करेक्शन नहीं ले रहा है। इसका मतलब ये है स्टॉक के अंदर जो स्टैंडर्ड प्रॉफिट मिला उसके ऊपर ही सस्टेन करने वाला है और इस साल में स्टॉक 155 क्या आपको 160 170 कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। स्टॉक 200 लेवल के अंदर ट्रेंड पकड़ा है, स्टॉक 200 लेवल के ऊपर ही ठहरेगा और उसके नीचे नहीं जाएगा दोस्तों। इसका मतलब है स्टॉक स्टैंडर्ड हो चुका। अगर वो चाहे 2022 में जा सकता है पर 2021 में टच नहीं करेगा, ये लिख कर ले लो। और स्टॉक के अंदर अर्निंग्स पॉजिटिव आई है, स्टॉक में बॉटम फिशिंग जो mid of bottom fishing, mid of consolidation में कंसोलिडेशन का सपोर्ट ले रहा है, लूज कैंडल फॉर्म करना आज ही चालू कर दिया। ये कहाँ पर भी जाके क्लब हो जाए, स्टॉक के अंदर जो हमारा पहला ब्रेकडाउन लेवल है 83 लेवल के पास है दोस्तों, पर हम लोग 280 के भी लेवल पकड़ के नहीं चल सकते, थोड़ा रिस्क पोजीशन है क्योंकि स्टॉक अभी भी पहले ब्रेकआउट पे ही सस्टेन कर रहा है ट्रेंड पकड़ने के लिए। अब जो भी ट्रेंड सेट करेगा वो ट्रेंड इसमें ही सेट करेगा। ऊपर का लेवल ब्रेक किया तो ही रैली हमारा 300 लेवल तक, अगर नीचे का लेवल ब्रेक किया तो स्टॉक के अंदर ट्रेंड जो आपको देखने को मिलेगा 210 और 225 तक का रिवर्सल ट्रेंड देखने को मिलेगा। और 210 हमारे इस साल के हिसाब से स्टैंडर्ड है और 225 हमारा सपोर्ट है। तो मैं सजेस्ट करूंगा फिर से 245 से लेके 240 के अंदर कहीं पर भी स्टॉक रिवर्सल करेक्शन में देखने को मिला, एंट्री ले लीजिए। टारगेट ऑफ 260 दोस्तों, ये शॉर्ट टर्म है और 275 प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट दे रहा हूँ आपको, ये 280 के हिसाब से जो अभी के लिए ट्रेंड पकड़ के चल रहा है। और एवरेज मेंटेन करना चाहते हैं दोस्तों तो आप 225 level Indiabulls housing finance limited में लेकर चल सकते हैं।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Indiabulls housing finance limited का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और Indiabulls housing finance limited previous दिन जो हमारा 12 है और 13 है, ये दोनों को मिला 13 तो यहाँ से चालू हुआ, पर 12 से देखेंगे ये पूरा टोटली कंसोलिडेशन में ही है। वो ऊपर का ट्रेंड दे रहा है तो पाँच रुपये दे रहा है, नीचे का ट्रेंड चार रुपये, टोटली दस रुपये का प्राइस एक्शन दे रहा है अच्छे खासे मूवमेंट के साथ। और कंसोलिडेशन आपको हमारे एमएसीडी में भी देखने को मिलेगा जो परफेक्ट है। इसका मतलब ये है कल के लाइव यानी मंडे लाइव मार्केट में आपको बाइंग प्रेशर देने वाला है Indiabulls housing finance limited. Suggestion मेरा ये है आप मेरे सेलिंग पे भी बाइंग खेल सकते हैं, बाइंग के पे भी बाइंग ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों। Thirteen August 2021 Friday Indiabulls housing finance limited का क्लोजिंग है 249.65 पैसा। यह मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर सिक्सटीन अगस्त 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स में बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।